किसान आंदोलन को लेकर किया बड़ा खुलासा। किसान आंदोलन या सियासी साजिश, चढ़ूनी ने खोला कांग्रेस का काला चिट्ठा। कांग्रेस के फेवर के लिए हुआ किसान आंदोलन। नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। नवंबर 2020 ये वो दिन है जिस दिन देश में किसान आंदोलन की शुरुआत हुई। यह आंदोलन मोदी सरकार के तीन कृषि कानूनों के विरोध में था। किसानों की मांग थी कि सरकार इन तीनों कानूनों को वापस ले। यह आंदोलन लगभग एक साल तक चला। हालांकि ये नहीं भूलना चाहिए कि जो तीन कृषि कानून लगाए गए उसके पीछे सरकार की मंशा थी किसानों की आमदनी को बढ़ाना और उनको उनके बुरे हाल से निकालना। क्योंकि हम ये भूल जाते हैं कि जब किसानों की बात करते हैं तो हमें वही समय याद आता है जब किसान कर्ज के चलते फंदे पर लटक जाता था, आर्थिक तंगी के चलते जहर खा लेता था। इस तरह की खबरें सामने आती थी। इसी से बाहर निकालने के लिए सरकार किसानों के लिए कृषि कानून लाई, लेकिन किसानों ने इसका विरोध किया और सड़कों पर उतर आए। दिल्ली तक को आंदोलन के चलते कैद होना पड़ा। हालांकि ये आंदोलन अभी भी पंजाब हरियाणा में जारी है, लेकिन इसी बीच इस आंदोलन को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है और ये खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि खुद आंदोलनकारी किसान नेता Gurnam Singh Charuni ने किया है। किसान आंदोलन के नाम पर कई दिनों तक दिल्ली को बंधक बनाकर रखा गया। जिस किसान आंदोलन के नाम पर लाल किला में हिंसा हुई, दंगे हुए, आठ महीने तक shambhu border सील रहा, व्यापारियों को अरबों रुपए का नुकसान हुआ, हर रोज लाखों लोगों को रास्ता बदल कर जाना पड़ रहा है, सिर्फ और सिर्फ किसान आंदोलन के चलते। अब उसी किसान आंदोलन को लेकर बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। कहा जा रहा है ये सब तो कांग्रेस के लिए माहौल बनाने के लिए किया गया था। ऐसा हम नहीं कह रहे, ये कह रहे हैं खुद किसान नेता Gurnam Singh Charuni. आप खुद सुनिए।
मैं ये मानता हूं कि जो भूपेंद्र हुड्डा है वो अति बुद्धिहीन है। हरियाणा में जो माहौल बनाया कांग्रेस के पक्ष में, वो हमने बनाया था, वो किसान वर्ग ने बनाया था। किसान चलो मेरे को नहीं दी थी, दूसरे दो किसान लीडरों को दे देता, कम से कम लोगों के अंदर ये तो जाता कि हाँ अब किसानों का कौन है जी, BJP वैसे किसानों की दुश्मन कांग्रेस नजदीक नहीं लगाती, फिर कहाँ जाएंगे ये। इसलिए हम आप खड़े हुए, रमेश दलाल खड़ा हुआ, हर्ष शिकारा खड़ा हुआ, मैं खड़ा हुआ, और भी कई लोग प्रयास में थे लेकिन वो नहीं हो पाए।
बता दें, पंजाब हरियाणा में लगातार चल रहे किसान आंदोलन पर BJP जो आरोप लगाती आ रही थी, उस पर अब खुद आंदोलनकारी किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने मोहर लगा दी है। हरियाणा के किसान नेता चढ़ूनी ने कहा कि किसानों ने लगातार आंदोलन करके कांग्रेस के फेवर में माहौल बनाया, लेकिन पार्टी इस आंदोलन को भुना नहीं पाई। उन्होंने हरियाणा में कांग्रेस की हार के लिए भूपेंद्र सिंह हुड्डा को जिम्मेदार ठहराया और rahul gandhi से अपील की कि उन्हें असेंबली में विपक्ष का नेता न बनाया जाए। और ये खुलासा क्यों हुआ ये भी आपको बता देते हैं। दरअसल हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद ये वाकया सामने आया है। चुनाव में कांग्रेस की हार से उखड़े हुए बीकेयू नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने कहा कि किसान संगठनों ने लगातार विरोध प्रदर्शन करके कांग्रेस के फेवर में माहौल तैयार किया था, लेकिन पार्टी इसका फायदा नहीं ले पाई। इसकी जिम्मेदार और कोई नहीं बल्कि bhupinder singh hooda है। दिलचस्प बात यह है कि इन चुनावों में गुरनाम सिंह चढ़ूनी खुद भी एक उम्मीदवार थे। उन्होंने हरियाणा की पिहोवा सीट से निर्दलीय के रूप में चुनाव लड़ा था, लेकिन हार झेलनी पड़ी। इस चुनाव में उन्हें महज 1200 वोट मिल पाए और उनकी जमानत तक जब्त हो गई। और तो और ये सीट किसी और ने नहीं बल्कि कांग्रेस उम्मीदवार ने ही जीती थी। हालांकि ये पहली बार नहीं है जब किसी किसान संगठन ने इस तरह के दावे किए हों। इससे पहले सोशल एक्टिविस्ट योगेंद्र यादव भी इस तरह का दावा कर चुके हैं। उन्होंने कहा था कि किसानों ने लगातार आंदोलन करके यूपी में सपा और कांग्रेस के फेवर में जमीन तैयार की थी, लेकिन दोनों पार्टियां इसका लाभ नहीं उठा पाई। बताते चले कि pm modi समेत कई BJP नेता भी अक्सर आरोप लगाते रहे हैं कि किसान आंदोलन पूरी तरह राजनीतिक है और इसके पीछे कांग्रेस समेत विपक्षी दलों का हाथ है। अब गुरनाम चढ़ूनी का ये बयान BJP नेताओं के इस आरोप की पुष्टि करते दिख रहे हैं। इन आंदोलनकारी किसान नेताओं में इस बात का गुस्सा है कि जिस BJP की सरकार को उखाड़ने के लिए उन्होंने इतने लंबे समय से माहौल बनाकर रखा था, वह उनके किसी काम नहीं आ पाया। कांग्रेस भी उसका लाभ नहीं उठा पाई। हालांकि जाहिर है कि कांग्रेस चढ़ूनी के इस बयान से किनारा ही करेगी, लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं कि किसानों के नाम पर खड़ा किया गया आंदोलन पूरी तरह राजनीतिक था और इसका एकमात्र मकसद मोदी सरकार को सत्ता से बाहर करना था। इसी तरह से समय-समय पर इस आंदोलन से जुड़े तमाम सच सामने आते ही रहे हैं और आगे भी आते रहेंगे। इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.